इस बीच अमेरिका के रहमो करम पर चलने वाले pakistan को बड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि अमेरिका की रिपब्लिकन पार्टी के सांसद स्कॉट पेरी ने pakistan को आतंकी देश घोषित करने की मांग की और उन्होंने वहां की संसद में कुछ दूसरे सांसदों के साथ मिलकर इससे जुड़ा एक बिल भी पेश किया, जिसे अमेरिकी संसद के विदेश मामलों की एक कमेटी के पास भेज दिया गया। और माना जा रहा है कि अगर ये विधेयक पारित हो गया तो pakistan पर कई तरह की पाबंदियां लग सकती हैं, जिनमें विदेशी मदद पर रोक और रक्षा आयात पर प्रतिबंध खास तौर पर शामिल है। यानी इस विधेयक के पास होते ही pakistan को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को समर्थन देने वाला देश माना जाएगा। इस लिस्ट में अमेरिका अब तक चार देशों क्यूबा, उत्तर कोरिया, ईरान और सीरिया को शामिल कर चुका है। अमेरिकी संसद की तरफ से यह कदम ऐसे वक्त में उठाया गया है जब अमेरिका में pakistan के राजदूत मसूद खान पर आतंकवादी संगठनों से संबंध होने के आरोप लगे हैं।